नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Aarti Prajapati. Aarti Prajapati YouTube channel पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। सभी बच्चे कैसे हो? गुड इवनिंग सभी को और जय श्री कृष्णा सभी को। I hope आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपनी जो प्रिपरेशन है वो करते रहते होंगे। ओके, तो आज के क्लास के अंदर हम क्या करने वाले हैं? आज के क्लास के अंदर हम दिसंबर 2023 यानी कि 14 दिसंबर 2023 में सेकंड शिफ्ट में जो क्वेश्चन पूछा गया है उन्हीं डीआई को आज करने वाले। तो ये जो डीआई था वो किस बेस था? परसेंटेज मार्क बेस था। मतलब परसेंटेज आपको मार्क्स में, मार्क्स जो है वो परसेंटेज में दिए हुए थे और उसी के हिसाब से क्वेश्चन पूछे गए थे और आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। ओके, तो चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए फटाफट से, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, अगर आप UGC NET PAPER 1 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, जी सेट PAPER 1 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पीएचडी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हमारी यूट्यूब चैनल का नाम है Aarti Prajapati, जहां पर अभी आप वीडियो को देख रहे हैं। टेलीग्राम चैनल भी है हमारी, तो आप वहां पर भी ये, इस तरीके से लिंक को सर्च करके भी आप ज्वाइन हो सकते हैं। और पेपर 2 वालों के लिए साइकोलॉजी जिनका सब्जेक्ट है पेपर 2, तो यूजीसी नेट की अगर पेपर 2 साइकोलॉजी से प्रिपरेशन कर रहे हैं, जी सेट पेपर 2 साइकोलॉजी से प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो हमारी यूट्यूब चैनल का नाम है स्टडी ऑफ साइकोलॉजी, जहां पर आपको साइकोलॉजी से रिलेटेड सारे क्लास मिल जाएंगे। और यूनिट नंबर 2 जो आपका है रिसर्च एप्टीट्यूड, उसके भी क्लास आपको इसी चैनल पे मिल जाएंगे। अगर कोई बच्चा टेलीग्राम में जुड़ना चाहता है तो ये टेलीग्राम चैनल की लिंक है, तो आप उसी तरीके से सर्च करके ज्वाइन हो सकते हैं। चलिए अब हम चलते हैं क्वेश्चन की ओर। रेडी हो आप सभी बच्चे? एक बार लाइव चैट के अंदर बता दीजिए। देखो ये रिकॉर्डेड क्लास है, लेकिन मैं आप लोगों के लिए लाइव चैट ओपन करती हूँ, यानी कि जिस टाइम पे मैं आप लोगों को लाइव चैट का ऑप्शन, जिस टाइम पे मैं आप लोगों को क्लास के बारे में बताऊंगी कि ये क्लास जो है वो लाइव चैट इतने बजे आपका मतलब कि ऑन रहेगा, तो उसी टाइम तक ही लाइव चैट ऑन रहेगा। बाकी के आप बाद में उसे देखोगे तो ये क्लास आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में ही मिलेगी, जिस तरीके से लाइव, लाइव क्लास होती है उसी तरीके से। ओके, चलिए तो बने रहिए वीडियो के साथ। चलो 1 2 3 स्टार्ट, ब्रूम ब्रूम। ओके, सबसे पहले हमारे सामने इंस्ट्रक्शन है, टेबल है, है ना। हमने अभी क्वेश्चन को नहीं लिया है, पहले हम इंस्ट्रक्शन को पढ़ेंगे। मैं आपको हर बार बताती हूँ, सबसे पहले इंस्ट्रक्शन को पढ़िए। सेकंड काम क्या करना है, टेबल को देख लेना है, अच्छे से समझ लेना है, अंडरस्टैंड कर लेना है। उसके बाद आपको तीसरा काम क्या करना है, क्वेश्चन को पढ़ना है और उसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर निम्नलिखित तालिका यानी कि टेबल में किसी विश्वविद्यालय यानी कि यूनिवर्सिटी के एम, एम, एम सी ए कार्यक्रम के, ओके, एम सी ए के स्टूडेंट की बात है, एम सी ए के एमसीए कार्यक्रम के छह विभिन्न विषय ए से लेकर एफ विषय के छह विभिन्न विद्यार्थियों द्वारा, छह विद्यार्थी हैं, छह विषय हैं और उनके विद्यार्थियों के द्वारा छह विषयों में जो अंक प्राप्त हुए हैं वो अंक किसमें दिए हैं, ध्यान रखना है, प्रतिशत प्रदर्शित है, यानी कि परसेंटेज में दिए हुए हैं। ओके, तथा प्रत्येक विषय के अधिकतम अंक उसके साथ दिया गया है, यानी कि प्रत्येक जो भी सब्जेक्ट है उसका ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कितना होगा, मार्क्स ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स कितने होंगे वो भी आपको टेबल में दिए हैं, तो वो भी टेबल में प्रदर्शित किया है। टेबल के आंकड़ों के आधार पर उससे संबंधित आपको क्या करना है, प्रश्नों के उत्तर देना है। तो ये है आपकी बेसिक इंस्ट्रक्शन, इसको आपने समझ लिया। अब टेबल को समझ लेते हैं। तो देखो यहाँ पर स्टूडेंट के नाम दिए, अनिल है, अरमान, अर्पित, गौरव, गुरजीत और प्रिया। ये छः स्टूडेंट है, छः के छः स्टूडेंट के एमसीए के आ, आ, क्या है स्कोर दिए हुए हैं। अब जो स्कोर उन्होंने जो प्राप्त किए हैं वो स्कोर किस में दिए हैं, परसेंटेज में दिए हैं। ओके, सभी के। और जो ऊपर वाला ये आपको ए बी सी डी दिया हुआ है ना, इसके अंदर जो आपको वैल्यू दी हुई है वो क्या है, मैक्सिमम मार्क्स है, यानी कि ए सब्जेक्ट है उसके अंदर मैक्सिमम मार्क्स कितने होंगे, डेढ़ सौ। डेढ़ सौ में से अनिल ने सिक्सटी सिक्स परसेंटेज लाए हैं। देखिए डेढ़ सौ मार्क्स से परसेंटेज सिक्सटी सिक्स हो रहा है, समझ रहे हैं ना, वो मार्क्स नहीं दिए नीचे अनिल, ये जो जिन जिन स्टूडेंट के नाम है उनके सामने जो भी है वो उनके स्कोर नहीं है, वो स्कोर के परसेंटेज दिए हैं, उन्होंने जो स्कोर प्राप्त किए हैं उनके परसेंटेज दिए हैं। और ऊपर जो सब्जेक्ट वाइज क्या है उनके मैक्सिमम मार्क्स है कि मतलब इतने में से वो इतने प्रतिशत मार्क्स लाए हैं, ये इसका मीनिंग निकल के आता है। तो टेबल को पहले अच्छे से समझ लेना है, उसके बाद ही क्वेश्चन की ओर चलना है। ओके, चलिए अब ऐसे टाइप के जब भी टेबल आता है तो सबसे पहले क्या करना होता है आपको, सबसे पहले ये काम ये करना होता है कि ये जो सारे प्रतिशत है ना उसको आपको क्या करना है, स्क्वायर में बदल देना है। सारे प्रतिशत देखो पहले दो तीन मिनट का ये टेबल आप सॉल्व करोगे, दो तीन मिनट लगेगी, बाद उसके बाद आप क्वेश्चन जब करने जाओगे तो दो मिनट में पाँच क्वेश्चन बन जाएंगे। ओके, ट्रस्ट मी, दो मिनट में पाँच क्वेश्चन आपको इजीली बन जाएगी। पर तीन मिनट जो पहले की तीन मिनट है आपके वो किस में लगाने, इस टेबल की वैल्यू को पुट कर देनी है, पहले से पूरा टेबल जो है उसको क्लियर कट कर लेना है, समझ आया ना। उसके बाद आपको क्वेश्चन की ओर चलना है। तो मैं यहाँ पर आपको क्या बताना चाह रही हूँ, मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाह रही हूँ कि जब भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं इस टाइप के टेबल से, तो आपको करना क्या है, जहाँ पर प्रतिशत दिया है ना उसकी वैल्यू क्या करनी है आपको मार्क्स में कन्वर्ट कर लेनी।
अब ये जो सारे प्रतिशत अगर आप मार्क्स में कन्वर्ट कर लेते हो, उसके बाद आपको एक बार काम क्या करना है, जो जो स्टूडेंट है उनके टोटल उनके टोटल मार्क्स भी आपको कर देने हैं। क्या करना है, टोटल मार्क्स भी उनके कर लेने हैं। मार्क्स पहले निकाल लीजिए, मार्क्स निकालने के बाद हर एक स्टूडेंट के टोटल मार्क्स निकाल लीजिए। साथ ही साथ क्या करना, सब्जेक्ट वाइज टोटल स्कोर भी निकाल लीजिए। ओके, सब्जेक्ट वाइज कि भाई ए सब्जेक्ट है उनमें टोटल मार्क्स कितने मिले हैं सारे स्टूडेंट के निकाल के। ओके, तो ये भी यहाँ पर भी आपको टोटल करने होंगे। समझ आया ना? इतनी प्रोसेस आपको करने के बाद क्वेश्चन पे जाइएगा, दो मिनट में पांच क्वेश्चन इजीली कर पाओगे। चलो फिर चलते हैं, हम टेबल को पहले क्लियर करते हैं। टेबल को जो भी वैल्यू हमें निकालनी है वो सारी निकाल लेते हैं, उसके बाद हम क्वेश्चन की ओर चलेंगे। तो यहाँ पर मैंने टेबल बना लिया है और यहाँ पर जगह भी मैंने रख ली है जैसे मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पर सबसे पहला ध्यान रखिए कि यहाँ पर ए जो है उसके मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, डेढ़ सौ हैं, यानी कि डेढ़ सौ मार्क्स किसके कितने प्रतिशत के बराबर है, हंड्रेड प्रतिशत के बराबर। ओके, ये जो टोटल मार्क्स होते हैं, मैंने क्या बताया था कि टोटल मार्क्स होते हैं वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होते हैं। ए के टोटल मार्क्स इतने हैं, ए सब्जेक्ट में टोटल यानी कि मैक्सिमम मार्क्स डेढ़ सौ है, मतलब कि वो कि, किसके कितने परसेंटेज के बराबर है, हंड्रेड प्रतिशत के बराबर है। तो हमें पहले क्या करना है, हमें सबसे पहले वन प्रतिशत की वैल्यू निकाल लेनी। जब भी आप वन प्रतिशत की वैल्यू निकाल दोगे ना तो ये वाली जो ब्लैंक है ना वो इजीली फटाफट से निकल जाएगी। समझ आया ना? तो हम सबकी पहले क्या करेंगे, सब सबकी पहले वन परसेंट की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो डेढ़ सौ के बराबर क्या है, डेढ़ सौ बराबर हंड्रेड प्रतिशत है, है ना। तो वन प्रतिशत इज इक्वल टू कितना होगा बताओ, वन प्रतिशत इज इक्वल टू डेढ़ सौ बटे आपके क्या हो जाएगी हंड्रेड, ये जीरो जीरो कट गया यानी कि वन पॉइंट फाइव। एक प्रतिशत की वैल्यू कितनी है, एक पॉइंट पाँच है। ओके, तो अब यहाँ पर हम सारे की वैल्यू निकाल लेते हैं, इन सभी की बिल्कुल निकालेंगे। अनिल की निकालते हैं तो 66 प्रतिशत है, तो एक प्रतिशत बराबर हमें कितना मिला है, एक पॉइंट फाइव मिला है, तो सिक्सटी प्रतिशत बराबर कितने मिलेंगे, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सिक्सटी इंटू फिफ्टीन कर लीजिए। आप बोलोगे एक पॉइंट पाँच है तो पॉइंट को अभी रख रहने दीजिए, पॉइंट को बाद में भी आप ऐड कर सकते हो। ओके, तो पहले हम इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे, ये सिक्सटी सिक्स प्रतिशत है उसको लेते हैं और यहाँ पर वन पॉइंट फाइव है तो अभी पॉइंट को हटा लेते हैं ऐसे ही, और यहाँ पर मल्टीप्लाई करने के लिए ओके बाद में हम उसको ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर देखो दो डिजिट है, जीरो छः कम छः, छः कम छः, छः पंचे तीस। अब आप खुद से करोगे तो इतना टाइम नहीं लगेगा। ओके, छः पंचे तीस जीरो, यहाँ पर तीन आ गए, छः पंचे तीस और तैंतीस, यहाँ पर ये ज़ीरो आ गया, नौ नौ, यानी कि अब देखो पॉइंट कितना था, एक ही पॉइंट था तो एक ही पॉइंट हटा लीजिए, आपको वैल्यू कितनी मिल के आ गई, नाइन्टी नाइन मार्क्स मिल गए। अनिल को ए सब्जेक्ट में कितने आए हैं, नाइन्टी नाइन मार्क्स आए हैं। समझ गए? इसी तरीके से अब आप किसकी निकालोगे, ये आपने अनिल के निकाल लिया। अब आपको याद रखना है कि पूरी ये जो पूरी रो है, कॉलम है ना, उसी में 1.5 से ही सबके गुना होगा। जो डेढ़ सौ वाली लाइन है ना, ये पूरी लाइन है ना ए वाली, इसमें सभी में ऐसा होगा। अभी 82 का निकालो तो क्या करोगे, 82 इंटू फिफ्टीन कर दो, ज़ीरो दो यहाँ पर एट, पाँच दूनी दस, एक आठ पंचे चालीस और इकतालीस, यहाँ पर ज़ीरो तीन और आठ चार बारह, यानी एक पॉइंट हम यहाँ से हटा लेंगे तो कितने आ गए आपके, एक सौ तेईस मार्क्स आ गए। ओके, उसके बाद किसके हैं, इसके बाद अर्पित के हैं, तो सेवेंटी सिक्स इंटू क्या करेंगे, वन फिफ्टीन करेंगे, ज़ीरो यहाँ पर सेवेंटी सिक्स, छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन, पाँच सित्ते पैंतीस, तीन कितने होंगे अड़तीस, यहाँ पर ज़ीरो चौदह का यहाँ पर चार, एक, सात तीन दस और ग्यारह, यहाँ पर पॉइंट निकाल पॉइंट लगा लेंगे तो एक सौ चौदह आपका आंसर बन जाएगा। देखो कितनी फटाफट से कैलकुलेशन होती है, है ना। फिर नाइन्टी नाइन का देखो, नाइन्टी नाइन इंटू फिफ्टीन करो, अब 99 नाइन इंटू फिफ्टीन करो तो ज़ीरो, यहाँ पर निन्यानवे इंटू एक करेंगे तो निन्यानवे ही रहेंगे। ये हमें थोड़ा सा दिमाग भी लगाना है यहाँ पर। ओके, नौ पंचे पैंतालीस, यहाँ पर चार, नौ पंचे पैंतालीस, चार कितने होंगे उनचास, यहाँ पर पाँच, नौ नौ अट्ठारह, यहाँ पर एक, नौ पाँच कितने होंगे आपके चौदह। तो यहाँ पर पॉइंट लगा लिया आपको आपने, तो यहाँ पर पॉइंट लगाने के बाद आपके कितने आएंगे, जस्ट वेट, ओके हाँ ओके, एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच, एक सौ अड़तालीस पॉइंट पाँच, ये पॉइंट में जा रहा है, रुको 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 रुको, कितना है, नाइन्टी नाइन है, रुको एक सेकंड, नाइन्टी नाइन परसेंट है क्या, रुक जाइए एक ही सेकंड में टेबल को चेक कर लेती है एक बार। ओके जस्ट वेट, यहाँ पर मुझे कुछ दिक्कत लग रही है, मैं यहाँ पर टेबल को चेक कर लेती हूँ एक बार, वेट करें, एक बार कंफर्म कर लेती हूँ। ओके अच्छा, गौरव के नाइन्टी परसेंट है, मैं तभी सोचूं कि ये क्यों ऐसा आ गया। चलो गौरव के ना यहाँ पर नाइन्टी परसेंट है, कितना है नाइन्टी परसेंट। अब सभी में हम नाइन्टी परसेंट ही करेंगे। ओके ये नाइन्टी परसेंट है, मेरी प्रिंट मिस्टेक है यहाँ पर। चलो फिर ये नाइन्टी परसेंट है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, नाइन्टी पर नाइन्टी परसेंट के निकाल लेंगे, मार्क्स निकालेंगे। चलो अभी नाइन्टी प्रतिशत के मार्क्स निकालो, नाइन्टी इंटू पंद्रह, पंद्रह नब्बे कितने होंगे बताओ, एक सौ पैंतीस होंगे और ये ज़ीरो लगाया, पॉइंट हटा के आपके पास कितना आया, एक सौ पैंतीस आ गया। ओके वेरी गुड। सिक्सटी फोर का निकालते हैं तो सिक्सटी फोर, यहाँ पर बाकी सारी सही है लेकिन बस यही एक गलत, एक गलत था। चलो सिक्सटी फोर इंटू फिफ्टीन करते हैं तो ज़ीरो यहाँ पर सिक्सटी फोर, पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो, पाँच छः पंचे तीस, तीस दो बत्तीस, यहाँ पर ज़ीरो सिक्स नाइन नो, सॉरी ये क्या हुआ, हाँ यहाँ पर एक पॉइंट हटा दो। ओके ये वन पॉइंट फाइव होता है ना, तो एक पॉइंट हटा दिया तो आपके पास कितना है नाइन्टी सिक्स आ गया।
ओके, उसके बाद आते हैं forty eight, forty eight into fifteen करिए, ज़ीरो फोर्टी एट, यहाँ पर आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार पाँच चौक बीस, बीस चार चौबीस, यहाँ पर ज़ीरो आठ चार बारह, यहाँ पर एक चार तीन सात, यानी कि एक पॉइंट हटा देंगे तो हमारे पास कितने रहेंगे, सेवेंटी टू रहेंगे। समझ आ रहा है ना? अगर ये सिस्टम समझ नहीं आ रही है तो फिर मैंने आपको बेसिक समझाया था परसेंटेज, देखो मैं यहाँ पर अगेन बता, बेसिक आपको क्या समझाया था मैंने, अगर बेसिक तरीके से आपको आता है तो आप इसी तरीके से भी कर सकते हैं ट्रेडिशनल मेथड से, कि हमारे पास दो वैल्यू है 150 और जैसे कि अनिल की हम बात करें तो into sixty six divided by hundred, क्योंकि परसेंटेज हटाना है तो नीचे भाग में हंड्रेड करेंगे। अब देखो ये ज़ीरो ज़ीरो कट गया, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करो, है ना, और फिर पॉइंट लगा लो। यही वाली बात हुई, सिक्सटी सिक्स इंटू फिफ्टी, मैंने यही तो तरीका आपको बताया डायरेक्टली, है ना, ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। ज़ीरो सिक्सटी सिक्स छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन, छः पंचे तीस तैंतीस हो गए, यहाँ पर ज़ीरो आ गए, फिर नौ नौ, अब देखो नौ सौ नब्बे और डिवाइडेड बाई कितने हैं, दस हो गए, तो ये दस ज़ीरो ज़ीरो कट गए, आपके पास कितना आया, न निन्यानवे आ गए, है ना। तो यही सिस्टम है, लेकिन मैंने आपको डायरेक्टली वन परसेंट की वैल्यू निकाल के करने को बता दिया। चलो अब यहाँ पर इजी हो गया होगा आपका, एक कॉलम तो कंप्लीट हो गई, है ना। जब आप खुद से करोगे तो जब फटाफट हो जाएगा, मुझे तो बोलना होता है, समझाना होता है, इसलिए। अब ये हंड्रेड में से है, इसका मतलब है हंड्रेड मार्क्स है, वो किसके बराबर है, हंड्रेड प्रतिशत के बराबर है। तो वन प्रतिशत की वैल्यू कितनी हुई, हंड्रेड हंड्रेड चले गए, वन हुई, एक प्रतिशत की वैल्यू एक ही हुई। तो यहाँ पर तो सिंपल सी बात है ना कि सेवेंटी फाइव है तो सेवेंटी फाइव ही रहेगा, एक प्रतिशत की वैल्यू आपकी क्या है, वन प्रतिशत है, वन प्रतिशत की वैल्यू एक मार्क्स है तो सेवेंटी फाइव प्रतिशत की वैल्यू सेवेंटी फाइव होगी। तो यहाँ तो आपको कोई कैलकुलेशन करनी नहीं, फटाफट से यहाँ पर क्या करना है, आपको वैल्यू पुट कर लेनी है। ओके, यहाँ पर सारी की ऐसी ही आएगी, जब हंड्रेड प्रतिशत की बात आती है, हंड्रेड मैक्सिमम मार्क्स होते हैं तब की बात है। अब यहाँ पर भी डेढ़ सौ है, डेढ़ सौ यानी कि वन पॉइंट फाइव से यहीं पर आपको गुना कर करके क्या करना है, यहाँ पर वैल्यू डाल देनी है। चलो इसकी वैल्यू भी डाल देते हैं, एटी एट है, एटी एट इंटू फिफ्टी करो, eighty eight into fifteen, zero eighty eight, आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, आठ पंचे चालीस चौवालीस, यहाँ पर ज़ीरो बारह एक, यहाँ पर तेरह, यानी कि पॉइंट यहाँ पर लगाएंगे तो एक सौ बत्तीस हो जाएंगे। उसके बाद है एटी फोर की, एटी फोर इंटू फिफ्टीन करो, फटाफट से कर सकते हो। एटी फोर यहाँ पर पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो, आठ पंचे चालीस, चालीस दो बैतालीस, बयालीस, ओके, जीरो चार दो छः, यहाँ पर आठ चार बारह, यानी पॉइंट लगा लेंगे तो हो जाएगा आपका एक सौ छब्बीस।
फिर है आपके पास seventy eight seventy eight into पंद्रह करो, ज़ीरो सेवेंटी एट, आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, सात पंचे पैंतीस, पैंतीस चार उनचालीस, ज़ीरो आठ सत्रह, यहाँ पर एक दस ग्यारह, यहाँ पर पॉइंट लगा लिए, एक सौ सत्रह आपका आंसर आ गया। देखो फटाफट से वैल्यू निकल रही है ना, निकल रही है वैल्यू, सब निकाल रहे हैं मेरे साथ साथ। मैं जितनी स्पीड से निकाल रही हूँ उतनी ही स्पीड से आपको भी निकालनी है, उससे भी कहीं ज़्यादा स्पीड में निकालना है। ओके, मैं तो यहाँ पर ये हटा रही हूँ, ऐड कर रही हूँ, तो उसी में टाइम ज़्यादा जा रहा है। Okay, ninety six, ninety six into क्या करेंगे, फिफ्टीन कर लो, ज़ीरो नाइन्टी सिक्स, छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन, नौ पंचे पैंतालीस, तीन अड़तालीस, यहाँ पर ज़ीरो, चौदह का चार, यहाँ पर एक, दस चार चौदह, यानी कि एक सौ चौवालीस आपका आंसर आया यहाँ पर। सिक्सटी एट का निकालो, सिक्सटी एट इंटू फिफ्टीन कर लीजिए तो ज़ीरो सिक्सटी एट, और फिर आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, छः पंचे तीस, तीस चार चौंतीस, यहाँ पर ज़ीरो, आठ चार बारह, यहाँ पर एक दस, ओके, मतलब एक सौ दो आ गए। फिफ्टी प्रतिशत है, डेढ़ सौ के फिफ्टी प्रतिशत। अब देखो इसमें फिर आपको करने नहीं बैठना है, डेढ़ सौ के फिफ्टी प्रतिशत कितने होंगे, सेवेंटी फाइव तो होंगे, है ना, डेढ़ सौ के फिफ्टी प्रतिशत कितने होंगे, तो थोड़ा सा ये भी लॉजिक आप लोगों को लगाना है, समझ आया। चलो अब आते हैं, अब यहाँ पर एक लास्ट वाली कॉलम को देख लीजिए, फिर ये दोनों करेंगे। लास्ट वाले में फिफ्टी, फिफ्टी मार्क्स है हाईएस्ट, है ना, हाईएस्ट फिफ्टी मार्क्स है, यानी कि आधे आधे हो जाएंगे आपके फिफ्टी मार्क्स, यानी कि आधे आधे हो जाएंगे। नब्बे प्रतिशत है, इसका मतलब है फोर्टी फाइव मार्क्स, अट्ठासी है यानी कि फोर्टी फोर मार्क्स, सेवेंटी है यानी कि थर्टी फाइव मार्क्स, एटी सिक्स है यानी कि चालीस, चालीस तीन तैंतालीस मार्क्स, उसके बाद ये सेवेंटी फोर है यानी पैंतीस दो सैंतीस हो गए आपके, है ना। उसके बाद क्या है, फिफ्टी एट है तो ट्वेंटी नाइन हो गए, ट्वेंटी नाइन का डबल करेंगे तो फिफ्टी एट हो जाते हैं, है ना। तो ये हमें आधा करना था, ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पर इसी तरीके से आपको करना क्या था, आधा कर लेना था, क्योंकि पचास मार्क्स है और इसकी वैल्यू जो है वो हंड्रेड प्रतिशत में है, इसी वजह से समझ आया ना, ये आधा कर लेना था। अब यहाँ का फंडा क्या है, एक सौ पच्चीस वाला, चलो एक सौ पच्चीस वाला समझ लेते हैं, उसी कॉलम को पहले कर लेते हैं। सारी कॉलम का निकाल लोगे, उसके बाद आपके पास क्वेश्चन मतलब तीस सेकंड भी नहीं लगेंगे क्वेश्चन में। ओके चलो उसके बाद है one twenty five, one twenty five is equal to hundred है, तो हम वन प्रतिशत इज इक्वल टू क्या करेंगे, वन प्रतिशत इज इक्वल टू एक पॉइंट पच्चीस करेंगे। क्यों करेंगे, एक सौ पच्चीस बटे हंड्रेड कर लो, तो ये जो हंड्रेड में दो ज़ीरो है ना, तो दो पॉइंट खिसकेंगे, मतलब एक परसेंट की वैल्यू कितनी है, एक पॉइंट पच्चीस है। बस अब फिफ्टी सिक्स है तो आपको करना क्या है, एक सौ पच्चीस गुने फिफ्टी सिक्स कर दीजिए। ओके, पॉइंट अभी पॉइंट के बाद दो वैल्यू है ना, तो जब भी आपके आंसर टोटल ये मल्टीप्लाई करोगे जो आंसर मिलेगा ना उसमें पीछे से दो डिजिट को हटाकर आपको पॉइंट लगा के आपको वैल्यू को देखना है। ओके, तो यहाँ पर देखो दो डिजिट नीचे है तो ज़ीरो आ गया, पाँच पाँच पच्चीस, यहाँ पर दो, पाँच दूनी दस, दस दो बारह, यहाँ पर एक, पाँच एक छः हो गए। उसके बाद छः पंचे तीस हो गए, यहाँ पर तीन आ गए, छः दो बारह, बारह तीन पंद्रह, यहाँ पर एक आ गए, छः एक सात हो गए, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर एक आ गया, सात तीन दस की ज़ीरो, यहाँ पर एक सात। अब करना क्या है, दो पॉइंट हटाना है, तो दो पॉइंट हमने हटा दिया तो वैल्यू हमें कितनी मिल गई, सेवेंटी। ओके, इसी तरीके से नाइन्टी सिक्स का निकालो, एक सौ पच्चीस इंटू नाइन्टी सिक्स, तो यहाँ पर ज़ीरो आ गया, नौ पंचे पैंतालीस हो गए, यहाँ पर चार, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह चार बाईस, यहाँ पर दो, नौ एकम नौ, नौ दो ग्यारह, उसके बाद ये छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन आ गए, छः दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह, यहाँ पर एक आ गए, छः एक सात हो गए, ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, यहाँ पर वन टू वन, कितने डिजिट हटाओगे, दो डिजिट हटा लो, कितने आए, एक सौ बीस आ गए। उसके बाद है एटी एट, एक सेकंड रुक जाए, ओके चलो एटी एट, एटी एट का पहले एक सौ पच्चीस ऊपर लिखेंगे ताकि इजी रहे। चलो एक सौ पच्चीस इंटू एटी एट, ज़ीरो हो गए, आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, आठ दूनी सोलह, सोलह चार बीस, यहाँ पर दो, आठ दो दस, आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार आ गए, आठ दूनी सोलह, सोलह चार बीस, यहाँ पर आ गए दो, आठ एकम आठ, आठ दस, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर वन वन, तो कितने डिजिट हटेंगे, दो पॉइंट खिसकेंगे तो एक सौ दस आपका आंसर आ गए। उसके बाद है एक सौ पच्चीस इंटू कितना करेंगे, सेवेंटी सिक्स करेंगे, तो यहाँ पर दो डिजिट का ज़ीरो, सात पंचे पैंतीस, यहाँ पर तीन, सात दूनी चौदह, चौदह तीन सत्रह, यहाँ पर एक, सात एक आठ, आठ छः पंचा तीस, यहाँ पर तीन और छः दूनी बारह, बारह तीन पंद्रह, यहाँ पर एक, छः कम छः, छः एक सात, ज़ीरो दस की ज़ीरो, यहाँ पर सात चौदह एक पंद्रह, यहाँ पर एक आठ एक नौ, दो डिजिट हटा लो, कितने आए, नाइन्टी फाइव आंसर। उसके बाद आते हैं क्या है, सेवेंटी टू, तो एक सौ पच्चीस इंटू सेवेंटी टू करो, ज़ीरो पाँच सित्ते पैंतीस, तीन, सात दूनी चौदह, चौदह तीन कितने होंगे सत्रह, यहाँ पर एक आ गया, सात और एक आठ, आठ पाँच दो दस, यहाँ पर एक, दो दूनी चार, एक पाँच और दो एक कम दो, यहाँ पर zero zero one zero one नौ, नौ मतलब नौ हज़ार है ना, तो दो पॉइंट खिसकेंगे तो नब्बे आ जाएंगे यहाँ पर।
उसके बाद है सिक्सटी फोर, एक सौ पच्चीस इंटू सिक्सटी फोर, तो यहाँ पर ज़ीरो आ गया, छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन, छः दो बारह, बारह तीन पंद्रह, यहाँ पर एक, छः एक कम छः छः एक सात, पाँच चौक बीस, यहाँ पर आ गए दो, चार दूनी आठ, आठ दो दस, यहाँ पर आ गए एक, चार एकम चार, चार एक पाँच, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो दस की शून्य, यहाँ पर एक आठ। अब दो पॉइंट किसका दो, आंसर कितना आया अस्सी। उसके बाद चलते हैं हम, एक कॉलम हमारी अब बस एक लास्ट रह गई है और उसके बाद टोटल वाली रह गई है ना, तो उसको कर लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन तो फटाफट से हो जाएंगे। अरे इतना क्यों भाग रहे हो, हाँ चलो इसको हटा लेती हूँ क्या सारे को, टेंशन मत लीजिए, ये सारा कुछ चला नहीं जाएगा, मैंने वैसे भी पहले से सारा कुछ ऐड करके रखा है, लेकिन ये आपको जानकारी के लिए मैं पूरा आपको पढ़ा रही हूँ, ओके, समझा रही हूँ कि आपको इस तरीके से करना है। बाकी मैं डायरेक्टली सारा कुछ वैल्यू पुट करके आपको डायरेक्टली क्वेश्चन करा सकती थी, लेकिन ये आपको समझना है, आपको प्रैक्टिस करनी है कि कितनी स्पीड में आप गुना कर सकते हो, और उसी के बेसिस पे, क्योंकि आपको वहाँ पर कैलकुलेटर वगैरह नहीं मिलने वाला एग्जाम में, है ना, तो खुद से ही करना है। चलो सेवेंटी फाइव है तो हंड्रेड, देखो एक बात याद है, seventy five is equal to hundred प्रतिशत, मतलब हंड्रेड प्रतिशत के बराबर पचहत्तर ही या फिर पचहत्तर जो है वो हंड्रेड प्रतिशत के बराबर है। तो वन प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी, तो पचहत्तर बटे क्या करेंगे, हंड्रेड करेंगे। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, दो ज़ीरो है तो यहाँ पर पॉइंट दो डिजिट को हटा के आपको रखना पड़ेगा, तो वन प्रतिशत की वैल्यू कितनी आएगी, ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव आएगी। ओके, ये आपके पास ज़ीरो पॉइंट सेवेंटी फाइव वो इम्पोर्टेंट चीज़ है। ओके, अब हम सारे वैल्यू जो है उसको देख लेते हैं, उसके मार्क्स में कन्वर्ट कर लेते हैं उसको। चलो पहले है फिफ्टी सिक्स, यानी कि हम क्या करेंगे fifty six into seventy five करिए। ओके, आप बोलोगे मैम ये पॉइंट ज़ीरो पॉइंट, ये इसको अभी रहने दो, पॉइंट हम बाद में वैसे भी लगा लेते हैं, है ना, तो जो भी वैल्यू मिलेगी आंसर मिलेगा उसमें लास्ट दो डिजिट हटा देना है आपको, ताकि आपका पॉइंट जो है वो हट जाएगा। अब देखो यहाँ पर ज़ीरो हो गए, दो डिजिट के छः सीते कितने होंगे, बयालीस होंगे, चार पाँच सीते पैंतीस, पैंतीस चार उनचालीस, छः पंचे तीस, यहाँ पर तीन पाँच पाँच पच्चीस, पच्चीस तीन अट्ठाईस, यहाँ पर ज़ीरो हो गए, यहाँ पर ज़ीरो आ गए, एक नौ तीन बारह, यहाँ पर एक चार, मतलब दो डिजिट हटा दो, कितने आए आपके फोर्टी टू मार्क्स आए। चलो फिर आते हैं नाइन्टी टू के, ninety two into seventy five, zero हो गए, सात दूनी चौदह, यहाँ पर एक, नौ सीते तिरसठ, तिरसठ एक चौंसठ, और उसके बाद है पाँच दूनी दस, यहाँ पर एक, पाँच नौ पंचे पैंतालीस, पैंतालीस एक छेतालीस। ओके, यहाँ पर ज़ीरो हो गए, ज़ीरो हो गए, यहाँ आठ एक नौ हो गए, सिक्स नाइन ज़ीरो ज़ीरो, दो डिजिट हटा दो, कितना आया सिक्सटी नाइन आ गया। ध्यान रखना है कि आपके जो टोटल मैक्सिमम स्कोर है उससे कम ही आना चाहिए, उससे ऊपर नहीं जाना चाहिए आपके मार्क्स। ओके, अगर उससे ऊपर आपके मार्क्स जाते हैं इसका मतलब है कि आपने कहीं पर गुना करने में गलती कर लिया। ओके, सेवेंटी टू परसेंट है, seventy two into seventy five करिए, ज़ीरो सात दूनी चौदह, एक सात सात उनचास, एक पचास, पाँच दूनी दस, यहाँ पर एक, पाँच सत्ते पैंतीस, एक छियालीस, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर एक चार पाँच, तो यहाँ पर दो डिजिट मतलब दो, दो पॉइंट हटाएंगे तो आपका आंसर क्या आएगा, फिफ्टी फोर मार्क्स। ओके, मैं सारे इसको हटा लेती हूँ बाकी का, ताकि आगे का कर सके। इस बार ना आपके पास ऑफलाइन पेपर है तो बहुत बढ़िया चीज़ है कि आप पेपर में भी, आप पेपर में ही इस तरीके की जो कैलकुलेशन है वो कर सकते हैं। ओके, पहले क्या हुआ करता था, कंप्यूटर के अंदर जब होता था तो आपको स्क्रॉल करने में ही टाइम चला जाता था और उसको इस तरीके से जब आप कैलकुलेट करना होता था तब बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती थी डीआई के अंदर। इस बार ऐसी आपको दिक्कतें नहीं आएगी because आप ना ऑफलाइन मतलब आपके पास पेपर होगा, इसलिए पेपर के अंदर ही आप ये रफ वर्क कर सकोगे, है ना। अब आते हैं eighty four percent, eighty four into क्या करेंगे, सेवेंटी फाइव, ज़ीरो सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पर दो, आठ सित्ते छप्पन, छप्पन दो अट्ठावन, पाँच चौक बीस, यहाँ पर आ गए दो, आठ पंचे चालीस, चालीस दो बयालीस, ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पर एक, आठ चार बारह, एक तेरह, एक यहाँ पर छः, सिक्सटी थ्री मार्क्स आए। Sixty eight into seventy five करिए, ज़ीरो हो गए, आठ सित्ते छप्पन हो गए, पाँच हो गए, छः सित्ते बयालीस, बयालीस पाँच कितने होंगे, सैंतालीस, और छः आठ पंचे चालीस, यहाँ पर चार, छः पंचे तीस, तीस चार चौंतीस, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो एक, यहाँ पर ग्यारह, यहाँ पर एक पाँच, इक्यावन मार्क्स। ओके, अब लास्ट है sixty four, sixty four into seventy five, तो यहाँ पर देखो ज़ीरो सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पर दो, छः सित्ते बयालीस, बयालीस दो चौवालीस, और छः पाँच चौक बीस, यहाँ पर दो, छः पंचे तीस, दो बत्तीस, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो एक सात एक आठ चार, अड़तालीस मार्क्स। चलो ये हो गया हमारा जो मार्क्स में हमने कन्वर्ट कर लिया, परसेंटेज को क्या कर दिया हमने, मार्क्स में कन्वर्ट कर लिया, फाइनली कर लिया। अब हमें करना क्या है, टोटल करना है। ओके, रो का भी कर लो और कॉलम का भी कर लो, सारे रो का सारे कॉलम का कर लो। चलो सारे रो का करते हैं। यहाँ पर नौ पाँच चौदह, चौदह बे दो सोलह, सोलह दो अट्ठारह, अट्ठारह पाँच कितने होंगे तेईस, और यहाँ पर आगे दो नौ दो ग्यारह, ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह तीन हो जाएंगे आपके इक्कीस, इक्कीस सात हो जाएंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस, बत्तीस चार छत्तीस, यहाँ पर तीन और यहाँ पर तीन आ गए, तीन एक चार, चार सौ तिरसठ आपके क्या बन के आ गया, टोटल बन के आ गया है। ओके, उसके बाद यहाँ पर टोटल लिखते हैं तीन छः नौ, नौ छः आपके कितने हो जाएंगे पंद्रह, पंद्रह नौ हो जाएंगे चौबीस, चौबीस चार अट्ठाईस, और यहाँ पर आ गए दो, दो दो चार, चार सात ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह छः हो जाएंगे इक्कीस, इक्कीस चार हो जाएंगे पच्चीस, यहाँ पर पाँच, यहाँ पर दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच सौ अट्ठावन आपका आ गया टोटल।
उसके बाद है छः चार दस, सात सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस पाँच कितने होंगे छब्बीस। यहाँ पर आ गए दो, दो एक तीन, तीन छः नौ, नौ एक दस, दस ग्यारह, ग्यारह पाँच पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह। यहाँ पर आ गए एक एक दो, दो एक तीन, तीन एक चार, चार सौ छियासी आ गया। छियासी है या छन्नू है, रुको, छः छः बारह, ओ छः छः चार दस, सात सत्रह, सत्रह चार कितने होंगे ग्यारह, ग्यारह पाँच हो, हो जाएंगे सोलह। यहाँ पर आ, दस सत्तर सत्तर, हाँ सत्तर चार हो जाएंगे इक्कीस, इक्कीस पाँच, रुको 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 रुको, छः चार दस, दस सात सत्रह, सत्रह चार हो जाएंगे इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस, दो एक तीन, तीन एक चार, हाँ दो एक तीन, तीन छः नौ दस ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह तीन अट्ठारह का आठ, और यहाँ पर है एक दो, हाँ तीन चार, सही है। चलो I think ये मैंने यहाँ पर सही किया ना, एक सौ चौदह, sixty six, one one seven, one one zero, fifty four, thirty five. एक सेकंड में इसको अगेन कैलकुलेट कर लेते हो, ओके, कोई दिक्कत तो नहीं है ना मेरे अंदर, मैंने कैलकुलेट किया है उसमें। रुक जाइए एक सेकंड। चौदह plus sixty six plus one one seven plus एक सौ दस plus fifty four plus thirty five. अच्छा कहाँ पर गलती की मैंने, चलो यहाँ पर गलती की है ना, मिस्टेक की है, रुकिए। यहाँ पर फोर नाइन्टी सिक्स आएगा, कैसे आएगा थोड़ा सा फिर से अगेन कर लेते हैं। चलो चार छः दस, दस सात सत्रह, सत्रह चार इक्कीस, इक्कीस पाँच छब्बीस, यहाँ पर दो, दो एक तीन, तीन छः नौ, नौ एक दस, दस ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह, सोलह तीस, हाँ सोलह तीन उन्नीस, हाँ अब ठीक है, दो तीन चार, four thousand ninety, four hundred ninety six, okay four hundred ninety six हो गया आपका। अब देखो पाँच आठ पाँच तेरह, तेरह चार सत्रह, सत्रह पाँच कितना होगा बाईस, बाईस छः कितना होगा आपके अट्ठाईस। यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच, पाँच आठ पाँच तेरह, तेरह चार कितना सत्रह, सत्रह नौ हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस छः बत्तीस, बत्तीस चार छत्तीस, ओके। उसके बाद है तीन आ गया, तीन एक चार, चार एक पाँच, फाइव हंड्रेड सिक्सटी एट, सही है। छः छः दो आठ, आठ एक नौ, नौ सात सोलह, यहाँ पर आ गए एक दस सत्रह, सत्रह नौ हो जाएंगे छब्बीस, छब्बीस पाँच हो जाएंगे इक्कीस, इकतीस, सॉरी इकतीस तीन हो जाएंगे चौंतीस, ओके। यहाँ पर आ गए तीन, तीन एक चार, चार सौ छियालीस, ओके। उसके बाद है छः दो आठ, आठ पाँच तेरह, तेरह आठ इक्कीस, इक्कीस नौ हो जाएंगे तीस, यहाँ पर आ गए तीन दस पाँच पंद्रह, पंद्रह सात बाईस, बाईस आठ तीस, तीस चार चौंतीस, चौंतीस दो छत्तीस, बिल्कुल। चलो ये हो गई हमारी जो रो है उसका टोटल। अब कॉलम का टोटल कर लेते हैं। और ये जो कॉलम है ना ऐसे होती है उसको कॉलम बोलते हैं और ऐसे होती है उसको रो बोलते हैं, तो ध्यान रखना ये रो है, ये कॉलम है, ओके, इस तरीके से। चलो अब कॉलम के कर लेते हैं। तो नौ तीन बारह, बारह चार आपके सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, इक्कीस छः हो जाए सत्ताईस, सत्ताईस दो उनतीस, यहाँ पर नौ आ गए, ऊपर हो गया आपका दो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह दो हो जाएंगे तेरह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह नौ हो जाएंगे आपके छब्बीस, छब्बीस सात हो जाएंगे तैंतीस, यहाँ पर आ गए तीन, तीन एक चार, एक पाँच, एक छः, छः सौ उनचालीस आ गया, ओके। चलो उसके बाद देखते हैं आगे, जस्ट ओके, छः सौ उनचालीस आ गए ये। फिर पाँच सात छः पाँच कितने होंगे, ग्यारह, ग्यारह छः हो जाएंगे सत्रह, सत्रह आठ हो जाएंगे आपके सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस छः हो जाएंगे इकतीस, यहाँ पर आ गया तीन, सात तीन दस, सत्रह, सत्रह छः हो जाएंगे तेईस, तेईस आठ हो जाएंगे इकतीस, इकतीस सात हो जाएंगे अड़तीस, अड़तीस पाँच हो जाएंगे बयालीस, चार सौ इक्कीस है ना, जस्ट वेट, अरे रुको यार, पाँच छः ग्यारह, ग्यारह छः हो जाएंगे आपके सत्रह, सत्रह आठ हो जाएंगे आपके पच्चीस, पच्चीस छः हो जाएंगे इकतीस, यहाँ पर एक तीन सात दस, सात सत्रह, सत्रह छः हो जाएंगे तेईस, तेईस आठ हो जाएगी इकतीस, इकतीस सात हो जाएंगे अड़तीस, अड़तीस पाँच हो जाएंगे बैतालीस, बयालीस, चार सौ इक्कीस हो जाएंगे। चलो ये चार सौ इक्कीस है। उसके बाद है दो छः दो आठ, आठ सात कितने होंगे, एक सेकंड रुकिए, ओके सही है, चार सौ इकतीस हो रहा है, यहाँ पर भी गलती है। चलो एक सेकंड, इस गलती को सुधारते हैं हम, इसमें हम इसको थोड़ा सा ठीक कर लेते हैं। चार सौ इकतीस आ रहा है यहाँ पर, ओके। पाँच छः पाँच ग्यारह, ग्यारह छः हो जाएंगे सत्रह, सत्रह आठ हो जाएंगे पच्चीस, सत्रह आठ पच्चीस, पच्चीस छः हो जाएंगे इकतीस, यहाँ पर आ गए तीन, सात तीन दस, सत्रह, सत्रह छः तेईस, तेईस आठ इकतीस, इकतीस सात अड़तीस, अड़तीस पाँच, क्यों हुआ ऐसा? पचहत्तर छहत्तर sixty six eighty eight seventy fifty six, चार सौ इकतीस, हाँ तैंतालीस हो गए ना यहाँ पर, बयालीस क्या हाँ कर रही है, ठीक है ठीक है सही है। ओके फोर थर्टी वन आ जाएगा, तैंतालीस आएगा ना, हाँ इसलिए। चलो अड़तीस पाँच तैंतालीस बिल्कुल सही है। चलो अभी आ जाती है यहाँ पर दो छः दो आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, उन्नीस दो हो जाएंगे, इक्कीस इक्कीस पाँच हो जाएंगे छब्बीस, और यहाँ पर आ गए दो, दो तीन पाँच, पाँच दो सात आठ बारह, बारह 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 सात हो जाएंगे आपका उन्नीस। यहाँ पर आ गए एक, एक दो तीन चार पाँच छः, छः सिक्स नाइन, ओके ओके। उसके बाद है आपका यहाँ पर ज़ीरो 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 ज़ीरो, यहाँ पर फाइव, ओके, सात दो नौ दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस नौ अट्ठाईस, अट्ठाईस आठ हो जाएंगे आपके छत्तीस, और यहाँ पर आ गए तीन, तीन चार पाँच पाँच, पाँच सौ पैंसठ आ गए। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं तो आ, दो दो नौ ग्यारह, ग्यारह चार हो जाएंगे आपके, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, उन्नीस, उन्नीस आठ हो जाएंगे सत्ताईस, और यहाँ पर आ गए दो, चार दो छः, छः बारह, बारह पाँच सत्रह, सत्रह छः हो जाएंगे तेईस, तेईस आठ हो जाएंगे तेईस पाँच, सॉरी तेईस पाँच अट्ठाईस, अट्ठाईस चार हो जाएंगे बत्तीस, तीन सौ सत्ताईस। चलो अब लास्ट है आपका पाँच चार नौ, नौ पाँच चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह चार हो जाएंगे चौबीस, चौबीस नौ हो जाएंगे आपके तैंतीस। यहाँ पर आ गए तीन, चार तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन आपका हो जाएगा चौदह, चौदह चार अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन हो जाएगा आपका इकतीस, दो तैंतीस। ओके, तो इस तरीके से ही आपका टोटल मिला के सारा कुछ बन गया। अब हम चलते हैं क्वेश्चन की ओर। ये मैंने इस तरीके से पूरा जो है आपका यहाँ पर दो सौ तैंतीस आया ना, रुको एक सेकंड, यहाँ पर क्यों गलती हुई, नौ नौ पाँच चौदह, चौदह तीन सत्रह, सत्रह सात हो जाएंगे चौबीस, चौबीस नौ हो जाएंगे तैंतीस का तीन सात, सात चार ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह तीन इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, बिल्कुल। चलो अभी ठीक है, सारा कुछ मैंने कर दिया है कैलकुलेशन, आप भी कर सकते हो, यहाँ पर आप देख सकते हो सारा कैलकुलेशन मैंने कर लिया है, सही वे में ही है सारा कुछ। ओके चलो अब चलते, ये देखो मैंने बना लिया है टेबल, जो आप टे, आपको टेबल मैंने बनाने को बोला था उसी तरीके से ये टेबल आपने बना लिया है। जब आप, आपके मैक्स मार्क्स और परसेंटेज इस तरीके के दिए हो, टेबल ऐसा दिया हो, तब आपको ये काम कर देना है। ओके अब चलते क्वेश्चन को देखते हैं, फटाफट से क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। देखो सभी छह विद्यार्थियों को एक साथ मिलाकर ए और ई विषयों में प्राप्त अंकों के औसत के मध्य अंतर कितना है। ए का एवरेज निकालो, ई का एवरेज निकालो और उन बीच, उन दोनों के बीच का डिफरेंस निकालना है। समझ आ रहा है ना? सभी के सभी छः के छः जो स्टूडेंट हैं उनके ए, ए में और ई में जो मार्क्स मिले हैं उन मार्क्स के एवरेज निकालो और उसके बाद उसका क्या निकालना है, डिफरेंस। दो चीज़ें करनी, पहले एवरेज निकालो, उसके बाद एवरेज दोनों के निकल के आ जाएगी, उसका डिफरेंस निकालना है। ओके, तो दो चीज़ें करनी। हमारे पास देखो एवरेज जब निकालनी है तो हमें क्या करना होता है, ऑल, ऑल ऑब्जर्वेशन का सम करेंगे और डिवाइडेड बाय ऑल जितने भी नंबर्स होंगे उसको हम डिवाइड करेंगे। यानी कि हम यहाँ पर क्या करेंगे, ए के टोटल मार्क्स करेंगे, सारे के सारे इकट्ठे कर लेंगे और फिर डिवाइड कितने करेंगे, कितने स्टूडेंट है, छः स्टूडेंट है, एक दो तीन चार पाँच छः स्टूडेंट है, तो छः से उसको डिवाइड करेंगे, है ना। तो ए में हम क्या करेंगे, एवरेज निकालने के लिए छः सौ उनचालीस बटे क्या करेंगे, छः करेंगे। छः एकम छः हो गए, छः छः छत्तीस हो गए आपके पास, और यहाँ पर तीन रहा है तो पॉइंट लगा लीजिए, छः एकम छः, हाँ, और छः छः छत्तीस हो गए आपके पास, आ, उसके बाद पॉइंट लगा लिया और फिर कितने रहे आपके पास, तीस रहे, छः पंचे तीस, यानी कि यहाँ पर आपके पास कितना निकल के आ गया है, यहाँ पर सॉरी यहाँ पर एक सौ छः आएगा। क्यों आएगा एक सौ छः, बिकॉज देखो ऐसे करो, छः सौ उनचालीस बटे छः एकम छः, यहाँ पर ज़ीरो, अब देखो ऊपर से उतार लिया तीन, भाग नहीं चल रहा है ना क्योंकि ये छः ज़्यादा है इसीलिए यहाँ पर ज़ीरो रखा है। ओके, जिनको बेसिक नहीं पता है उनके लिए ऊपर से उतार लो नौ को, छः छः छत्तीस हो गए, यहाँ पर तीन बचे, यहाँ पर पॉइंट लगा लो, यहाँ पर ज़ीरो लगा के नीचे उतार लो, छः पंचे तीस, ये ज़ीरो ज़ीरो हो गया, तो एक सौ छः पॉइंट पाँच ये आपका आंसर ए का एवरेज निकल के आ गया, एक सौ छः पॉइंट पाँच। अब ई का निकालो इसी तरीके से, ई इज इक्वल टू कितने हैं आपके पास, तीन सौ सत्ताईस है, बटे कितना करेंगे, छः स्टूडेंट है, छः से ही भाग करना है, छः पंचे तीस करेंगे, बत्तीस में से तीस जाएंगे तो दो रहेंगे, दो सात यानी कि छः, छः चौक चौबीस हो गए आपके पास, पॉइंट रहेगा और तीन रहता है, छः पंचे तीस, यानी कि ई आपका कितना आया, ई आपका फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव आया, है ना। अब आपको क्या करना है, ए और ई का जो आपको एवरेज मिला है उन दोनों का डिफरेंस निकाल दो, माइनस करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एक सौ छः पॉइंट फाइव माइनस कितना करेंगे, फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव, है ना। ये ए का एवरेज है, ए ई का एवरेज है, दोनों का डिफरेंस निकाल रहे हैं। ओके, अब पाँच में से पाँच जाएगा तो ज़ीरो रहेगा, छः में से चार जाएगा तो दो रहेगा, अब दस में से पाँच जाएगा तो पाँच रहेगा, यानी आंसर कितना आ रहा है, फिफ्टी टू मार्क्स आ रहा है। ओके, फिफ्टी टू मार्क्स का जो डिफरेंस इन दोनों के बीच में एवरेज का आ रहा है। तो second B is the correct answer. समझ आया ना कितना इजीली आंसर निकल के आ गया फटाफट से, क्योंकि हमने ये टोटल वगैरह किया हुआ था इसी वजह से।
चलो फिर आते हैं दूसरे क्वेश्चन पे। सभी छह विषयों को एक साथ मिलाकर अनिल को कितने अंक मिले हैं? छः के छः सब्जेक्ट मिला के अनिल को कितने मार्क्स मिले बताओ। इसमें कोई कैलकुलेशन करने की ज़रूरत है? नहीं, क्योंकि आपने पहले से किया हुआ है। तो आंसर क्या आएगा? C is the correct answer. देखो ये थर्टी सेकंड का भी आंसर नहीं है, है ना। जैसे ही देखा डायरेक्टली टोटल पे गए और आंसर कर दिया। इजी हो गया ना आप लोगों के लिए। चलो फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। यदि एम और एन क्रमशः सी और ई है, यानी कि सी और ई की जगह पर हम अगर एम और एन को रखते हैं, ओके, और विषयों में सभी छह विद्यार्थियों द्वारा एक साथ मिलकर प्राप्त किए गए अंकों के औसत को प्रस्तुत करते हैं। एम और एन जो है वो क्या कर रहे हैं, जो सभी विषय हैं, ओके, छह विद्यार्थियों द्वारा एक साथ उन्होंने जो मार्क्स प्राप्त किए हैं सी में और ई में, है ना, उनके एवरेज को ये प्रस्तुत करता है। तो एम और एन का क्या होगा, एवरेज आपको निकाल के देना है। एम और एन का, एम, एम की जगह पर क्या है, एम की जगह पर सी है और एन की जगह पर ई, यानी कि सी की जगह पर एम को रखिए, ई की जगह पर एन, एन को रखिए, और इनका क्या निकालना है, एवरेज निकालना है, दोनों का एवरेज निकालना है। तो सी पे जाइए, ओके, और फिर ई, ई पे जाइए। सी का आपको क्या करना है, एवरेज निकालना है, ई का एवरेज निकालना है, बस वही आपका आंसर बन के आएगा। तो देखो सबसे पहले हम सी का एवरेज निकालते हैं। तो सी को हमने यहाँ पर क्या बता दिया है, एम बता दिया है। तो एम इज इक्वल टू क्या करेंगे, सी में कितने हैं, ध्यान रखिएगा, C is equal to M है और आपका E is equal to N है, ओके, इस, इन चीज़ों को याद रखना है। छः सी छः नाइन सिक्स है, डिवाइडेड बाय कितने करेंगे भाई, डिवाइडेड छः स्टूडेंट है तो छः से भाग करेंगे, छः कम छः हो गए, छः कम छः हो गए, अभी तीन छः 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 छत्तीस, यानी कि एम इज इक्वल टू कितने आए आपके, एक सौ सोलह आए। अब देखो यहीं से आपका आंसर डायरेक्टली निकल के आता है। यहाँ पर देखो 116 सिर्फ एक ही में है, D is the correct answer. अभी हमें एन का भी निकालना है तो आप निकाल सकते हो, अदरवाइज आपको टाइम कंज्यूम मतलब बचाना है आपको, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, टाइम बचाने के लिए आपको डायरेक्टली ऑप्शन में जाके भी आंसर कर सकते हो। यहाँ पर सी है, ओके, यहाँ पर सी है, ध्यान रखिए ये सी नीचे लाना भूल गई, चलो कोई दिक्कत नहीं। अब एन में देखो, एन में यानी ई में देखना है, 327 बटे क्या करना है, छः से भाग करना है, छः पंचे तीस हो गए, यहाँ पर सत्ताईस होंगे तो छः चौक चौबीस, यहाँ पर तीन रहे, छः पंचे तीस, ओके, निकल के आ गया फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर है फिफ्टी फोर पॉइंट फाइव, तो D is the correct answer. कितना इजी क्वेश्चन है, है ना।
थर्टी सेकंड लगेगी, बहुत ज़्यादा नहीं लगेगी। चलो फिर कौन से नंबर का क्वेश्चन आया, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर नहीं दिया है। चलो फोर्थ नंबर के क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये फोर्थ नंबर का है, कह रहा है सभी छह विषयों में प्राप्त किए गए अंकों को एक साथ मिलाकर ठीक कितने विद्यार्थियों को 490 से अधिक अंक मिले हैं। देखो सारे सब्जेक्ट के जो हैं उनको अंक मिला लेते हैं, मतलब जितने भी लोग हैं, अनिल के टोटल सब्जेक्ट के मार्क्स देख लो, अरमान के देख लो, अर्पित के देख लो, गौरव को देख लो, गुरु गुरजीत को, प्रिया को, इन सबको अपने टोटल मार्क्स कितने मिले हैं, ओके। और उनमें से 490 से अधिक कितना अंक प्राप्त करने वाले स्टूडेंट कितने हैं वो बताना है। तो देखो चार सौ तिरसठ अनिल को है तो वो 490 से ज़्यादा है नहीं है, तो ये नहीं आएगा। फिर पाँच सौ अट्ठावन अरमान के हैं, 490 से ज़्यादा है, बिल्कुल है, तो ये आएगा अरमान। उसके बाद क्या है, चार सौ छियानवे किसके हैं, अर्पित के हैं, तो ये भी 490 से ज़्यादा है तो ये भी आएगा। पाँच सौ अड़सठ है, ये भी आएगा because 490 से ज़्यादा है। गुरजीत के 446 है, यानी गुरजीत नहीं आएगा because 490 से कम है। हमें 490 से अधिक का अंक मिले जिनको मिले हैं उनको देखना है। फिर यहाँ पर तीन सौ साठ है, किसके है, प्रिया के हैं, तो ये भी नहीं आएगी, है ना। अब आपकी कितने स्टूडेंट को 490 से ज़्यादा है, एक दो तीन, तो आंसर क्या आया, three is the correct answer. Is this clear? C is the correct answer, three नहीं सी। ओके, समझ आया ना। तो ये देखो कितना इजी क्वेश्चन है। आप पहले टेबल बनाते टाइम आपके दिमाग में बहुत सारी बातें घुसी ऐसी होगी कि या मैम इतना लेंथी लेंथी बना रहे, लेकिन वो लेंथी था वो अब क्वेश्चन में कितना इजी लग रहा है, है ना। चलो, सभी छह विषयों को एक साथ मिलाकर गौरव द्वारा प्राप्त अंक गुरजीत द्वारा प्राप्त अंकों की तुलना में कितना प्रतिशत अधिक है। ओके, अब यहाँ पर देखो क्या कहा जा रहा है कि सभी विषयों का एक साथ मिला के गौरव को देखिए, उसका कितना है, गौरव का पाँच सौ अड़सठ है। और गुरजीत के बारे में बात हो रही है तो गुरजीत का देखो टोटल कितना है, चार सौ छियालीस है। तो यहाँ पर क्या है, गुरजीत की तुलना में गौरव के कितने मार्क्स है, पूछा किसके बारे में है, गौरव के बारे में, है ना, कितने अधिक है गौरव को, ये पूछा गया है। बिल्कुल, किसकी तुलना में, गुरजीत की तुलना। अब अधिक प्रतिशत अधिक की बात आती है तो मैंने आपको आ, क्लास नंबर फोर में ही बताया था कैसे करना है। दोनों का पहले डिफरेंस निकाल लो, पाँच सौ अड़सठ माइनस कितने होंगे, चार सौ छियालीस, नीचे कौन सी वैल्यू आएगी, नीचे कौन सी वैल्यू आएगी, अधिक है तो आपको कौन सी वैल्यू, छोटी वैल्यू को रखना है, जा कम होगा तो आपको बड़ी वैल्यू को रखना है। ये बात मैंने आपको समझाई थी, बिल्कुल समझाई थी, चौथे क्लास नंबर फोर में समझाया था, है ना, ये सारा कुछ। तो अधिक की बात है, छोटी वैल्यू कौन सी है, गुरजीत की है चार सौ छियालीस, उसको नीचे रखिए, इंटू हंड्रेड कर दीजिए बस। अब आपको क्या करना है, इसको पहले डिफरेंस निकालो, आठ में आठ में से छः जाएंगे तो दो रहेंगे, छः में से चार जाएंगे तो दो रहेंगे, पाँच में से चार जाएंगे तो एक रहेगा, और यहाँ पर चार सौ छियालीस इंटू हंड्रेड लाना है।
अब आपको क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, फिर इससे क्या करना है, भाग कर देना है। तो हम यहाँ पर कहाँ पर करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट स्लाइड पे करते थे, बारह दो सौ हो जाएंगे। देखो एक सौ बयासी बाईस into hundred is equal to कितने होंगे, बारह हज़ार दो सौ हो जाएंगे। बारह हज़ार दो सौ को मैं किससे डिवाइड करूँगी, चार सौ छियालीस से डिवाइड करूँगी। ओके, तो मैं नेक्स्ट स्लाइड में ये करती हूँ, यहाँ पर जगह है। बारह हज़ार दो सौ डिवाइडेड बाई कितने हैं, चार सौ छियालीस। अब देखो चार का पहाड़ा पढ़ो और आपको देखो यहाँ पर तीन एक सौ बाईस है, यहाँ पर चार सौ छियालीस है, तो हमें कितने डिजिट लेने होंगे, चार डिजिट लेने होंगे। चार का पहाड़ा पढ़ो, बारह तक देखना है तो चार चार सोलह हो जाएंगे तो वो बढ़ जाएगी, चार तीन बारह होंगे। लेकिन यहाँ पर फोर्टी सिक्स है तो यहाँ पर ज़्यादा वैल्यू होनी चाहिए थी, लेकिन ये भी नहीं काम करेगा, दो से जाएगा, चार दूनी करेंगे तो तब आपका ये मल्टीप्लाई होगा। ओके, तो छः दूनी बारह यहाँ पर होगा, यहाँ पर एक हो गए, चार दूनी आठ, आठ एक नौ हो गए, चार दूनी आठ। अभी देखो दस में से दो जाएंगे तो दो रहेंगे, यहाँ पर एक आ गए, ग्यारह में से नौ जाएगा तो दो रहेगा, यहाँ पर एक आया और यहाँ पर ग्यारह में से आठ जाएंगे तो आपके कितने रहेंगे, तीन रहेंगे और ये ज़ीरो हो गया। अब ऊपर से उतार लो ज़ीरो को, है ना। अब देखो बत्तीस है, यानी चार आठ चौक बत्तीस होंगे, लेकिन यहाँ पर बीस है और यहाँ पर फोर्टी सिक्स है, यानी कि बहुत बढ़ जाएगी, है ना। तो आपको क्या करना है, आठ से नहीं बट सात से मल्टीप्लाई करना होगा। तो यहाँ पर सात से मल्टीप्लाई करती तो छः सित्ते कितने होंगे, बयालीस होंगे। यहाँ पर चार आ गए, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस, यहाँ पर तीन, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन कितने होंगे, इकतीस। ओके, दस में से दो जाएंगे, देखो यहाँ से ही आपका आंसर आ जाता है। ट्वेंटी सेवन जो है बस एक ही ऑप्शन में है, तो twenty seven is the correct answer. Okay, अगर मान लीजिए सभी में ट्वेंटी सेवन है ये या दो तीन में ट्वेंटी सेवन है तो फिर पॉइंट के बाद आपको कैलकुलेशन करनी है, अदरवाइज नहीं करनी। ओके, हम यहाँ पर कैलकुलेशन पूरी करके बताएंगे ताकि आपको दिक्कत ना हो। दस में से दो जाएगा तो आठ रहेगा, यहाँ पर एक है, ग्यारह में से दो जाएगा तो नौ रहेगा, यहाँ पर एक में से एक जाएगा तो ज़ीरो रहेगा, ये ज़ीरो हो गया। यहाँ पर पॉइंट लगा लो, ऊपर से ज़ीरो को नीचे उतार लो, नौ सौ अस्सी है तो चार दूनी कितने होंगे, चार दूनी अट्ठाईस होंगे, है ना। आ, नहीं रुको, दस में से दो जाएगी तो आठ रहेगा, एक है, यानी कि ग्यारह में से एक जाएगा, दो जाएगा तो नौ रहेगा, और यहाँ पर एक में से एक जाएगा तो ज़ीरो रहेगा, यानी यहाँ पर कितना आना चाहिए, जस्ट वेट एक मिनट, ये भाग करने में भी हम गलती कर रहे हैं, भाग कर लेते, पूरा पूरा भाग कर लेते। ओके, हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा हमने कितना किया है, बत्तीस सौ अस्सी है, इकतीस सौ बाईस आए, हाँ, दस में से दो जाएंगे तो आठ रहेंगे, और फिर है आपके पास कितना है यहाँ पर, अच्छा बत्तीस सौ अस्सी आएगा, यहाँ पर बत्तीस सौ अस्सी आएगा। ओके, यहाँ पर एट आएगा। चलो उसके बाद क्योंकि देखो ना हमने कौन सी ये वाली की है, पहले वाले में की है, चार छः दूनी बारह, रुक जाइए, ये तो हो गए दूसरे वाले, छः सित्ते बयालीस, यहाँ पर दो दो आए, ऊपर चार आए, सात चौक अट्ठाईस, रुक जाइए, मैं अगेन इसको कर लेती हूँ, ओके, क्योंकि मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा फिर। आंसर तो वैसे भी हमारा आ गया है, लेकिन मैं खुद से करूँगी नहीं तब तक मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं मिलेगा। यहाँ पर चार सौ छियालीस है, ओके। आ, इसको हम क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई करेंगे, छः दूनी बारह हो गए, यहाँ पर एक हो गया, चार दूनी आठ, आठ एक नौ हो गया, और चार दूनी आठ यहाँ पर आ गया। यहाँ पर दस में से दो जाएगा तो आठ रहेगा, हाँ यहाँ पर गलती की थी हमने, एक है ग्यारह में से नौ जाएंगे तो आपके कितने रहेंगे, दो रहेंगे, और यहाँ पर एक है ग्यारह में से आठ जाएंगे तो कितने रहेंगे, तीन रहेंगे, और फिर यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, है ना, वन में से वन जाएगा, वन जो है यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, ऊपर से उतार लो ज़ीरो को। अब देखो यहाँ पर क्या होगा, हमने यहाँ पर सात से मल्टीप्लाई, क्योंकि सात चौक अट्ठाईस होता है और आठ चौक बत्तीस होता है, लेकिन यहाँ पर अस्सी है तो ज़्यादा वैल्यू यहाँ पर फोर्टी सिक्स है, इसलिए ज़्यादा वैल्यू की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए ये हम कितने सात से ही मल्टीप्लाई करेंगे। छः सीते बयालीस हो गए, यहाँ पर चार हुए, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस चार बत्तीस हो गए, यहाँ पर आपके तीन हो गए, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन इकतीस हो गए। ओके, अभी सही है। दस में से दो जाएगा तो आठ रहेगा, यहाँ पर सात में से दो जाएगा तो पाँच रहेगा, दो में से एक जाएगा तो एक रहेगा, तीन में से तीन जाएगा तो ज़ीरो रहेगा। पॉइंट लगा लो आगे, क्योंकि अब ज़ीरो नहीं है तो यहाँ पर ज़ीरो लगा के नीचे को उतार लो। अब देखो पाँच चौक बीस होता है तो पाँच से मल्टीप्लाई नहीं होगा, चार चार सोलह होता है, यहाँ पर पंद्रह है इसलिए वो भी नहीं होगा, है ना। तो पाँच चार कितना, चार तीन बारह होता है तो तीन से ही मल्टीप्लाई होगा फिर तो छः तीन अट्ठारह यहाँ पर आ गए एक, चार तीन बारह एक तेरह यहाँ पर आ गए, और यहाँ पर एक आ गया, चार तीन बारह और एक तेरह। चलो यहाँ पर दस में से आठ जाएगा तो दो रहेगा, सात में से तीन जाएगा तो चार रहेगा, और यहाँ पर पाँच में से तीन जाएगा तो दो रहेगा, ज़ीरो, ऊपर से उतार लो ज़ीरो को। ओके, अब आपके पास कितना है तो देखो पाँच चौक बीस होता है, छः चौक चौबीस होता है, छः चौक से नहीं होगा पाँच चौक से हो जाएगा, पाँच चौक बीस। ओके, छः पंचे तीस हो गए यहाँ पर, और ये आ गए तीन, पाँच चौक बीस तीन तेईस, और यहाँ पर आ गए दो, पाँच चौक बीस दो बाईस। बस अब आगे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है आपको। बारह में से तीन जाएंगे तो नौ रहेंगे, और तीन में से दो जाएगा तो एक ज़ीरो। बस यहाँ तक रुकना है आपको पॉइंट के दो अंकों तक किया, क्योंकि यहाँ पर आपको ना दिया हुआ है, नोट भी दिया है, two digit after decimal, decimal के बाद दो डिजिट तक ही आपको क्या करना है, कैलकुलेशन करना है। तो यहाँ पर A is the correct answer. Is this clear? चलो I hope आपको ये डी आई अच्छा लगा होगा, और ट्रिक मैंने जो बताई उसी ट्रिक से ऐसे क्वेश्चन को करना है तो बहुत इजीली आप अच्छे से कर पाओगे। चलो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सारे बच्चों को फ्री एजुकेशन का लाभ प्राप्त हो। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए क्लास कैसी लगी। Okay, bye bye, take care you, सबको जय श्री कृष्ण।